हजारी वाग बीजेपी से लोग सभा का टिकेट के लिए बोला गया था मुझे बहुत पहले से के हजारी वाग फाइट करना है हमने इग्नौर किया चत्रा का सीट के लिए मतलब हमारे घर में सुबा से आरेसस के लोग बैठी रहते थे चत्रा का सीप से फाइट करने का बहुत ज़दा प्रेशर था बीज़िपी से हमने उसको भी इग्नॉर किया मेरे ही घर और ऐसे समय में इस तरह से पूरे परिवार को परेशान करना पूरे मेरे घर में मेरे मा उधर परिशान मेरे और इधर पूरे दिन बर मुझे भी टॉर्चर कम नहीं किया गया घंटों बैठाया गया एक ही जगे में अगर घंटों खड़ा किया गया एक ही जगे में कहीं भी एक महीला होने के नाते भी मतलब मुझे सुबा जैसे ही मतलब मेरे बेडरूम तक मैं सोई भी थी और उस हवस्था में मेरे बेडरूम तक पहुचे तो निश्यत रूप से ये बहुत ही दुखाद है और जिस तरह से हर चीज फॉलिटिसाइस करके चीजों को किया जा मैं कि जदा एंटी पीसी के खिलाफ विदान सभा में मामला मत उठाओ मैं इन लोगों की खिलाफ मामला नहीं उठाओं अपने सर पे नेम प्लेट लगा लूं बीजेप मैं शेत्र की जनता में अपने राज्य की जनता कि जो विजन है या जो मेरा राज्य को आगे परिशाने का जो विजन से मैं आगे निकली हूँ, उस संकल्प के साथ मैं हमेशा इस रास्ते पर चलती रहूंगी, जितनी भी रुकावटे आए, मैंने मुझे पता चला मेरी माँ बहुत परिशान थी, हो सीधा कैदी कि अब राजनीती से में हम लोगो नहीं रहना है, उन्ह लोग पूरी तरह से इस लड़ाई को लड़ेंगे, और इस तरह का जो इतने निचले स्तर का जो राजनीती चल रहा है, आप लोगों से चुपावा नहीं है, कुछ केसेज जो मेरे पापा के उपर मुमी के उपर थे, उससे रिलेटेंगे,